कश्मीर के चक्कर में कहीं पाकिस्तान खत्मन हो जाए इस बात को आपने काफी ज़्यादा सुना होगा लेकिन अब मोदी सरकार में राज सभा सांसद राकेश सिन्हा कुछ ऐसा ही बयान दे कर मानो पाकिस्तान में खलवनी मचा रहे हैं राकेश सिन्हा ने पाकिस्तान को लेकर भड़ा वयान दिया कस्मीर में हो रही कस्मीरी पंडितों की हत्या के मामले में प्रतिक्रिया देते हुए उन्होंने कहा कि भारती सिन्हा तयार बैटी है जिस दिन सुब मुहुर्थ होगा उस दिन न सिर्फ पूरा कश्मीर बलकि पाकिस्तान भी हमारा होगा लेकिन सवाल ये है कि क्या सरकार मान रही है कश्मीर में हो रही टारगेट किलिंग में पाकिस्तान का पूरा हाथ है और पाकिस्तान से आया अतंगवादियों ने टारगेट किलिंग को अंजाम दिया और क्या सच में पाकिस्तान पर भारत कभी भी चड़ाई कर उसे अपने कबजे मिले सकता है और क्या मोधी सरकार के इस सांसत की बात में है सच्चाई इन तमाम सवालों के जवाब हम आपको इस वीडियो में देंगे नमस्कार जहिंद बन्ने मात्रम आप देख रहे हैं भारत तक मैं हूँ आयूश दरसल राकेश सिन्हा मोधी सरकार के आठ सालों के कारिकाल पर लखी सराय में प्रेस कॉन्फेंस को सम्भोधित कर रहे थे इसी दोरान जब उनसे कश्मीरी पंडितों के टार्गेट किलिंग और उनके पलायन को लेकर सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा कि वहां से कोई पलायन नहीं हो रहा हमारी सरकार ने कश्मीर की इस्ति को बदल दिया है आतंगवादियों दोरा कश्मीरी पंडितों की हत्या को लेकर भी उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के इस कायराना हरकस से भारत डरने वाला नहीं आतंगवाद का जो आवसेस बचा है वो अंतिम लड़ाई लड़ा है हमारी सेना तयार है जिस दिन सुब महुर्थ आएगा उस दिन कश्मीर तो है ही पाकिस्तान भी हमारा होगा जमू कश्मीर का मतलब लद्दाक होता है लेह और कारगिल होता है कायरतापूर्ड विवार हमारे राज और राष्ट की दिसा तय नहीं कर सकती कायरतापूर्ड विवार करने वाले को हम जड़ मूल से नश्ट करने के लिए तयार है वह एक गोली मारेंगे तो हम चार गोली मारेंगे प्योके लेने के लिए हम तयार बैठे हुए हैं बस मुहुर्द का इंदेजार है इन कायरों को बता देंगे कि भारत के सम्विधान संस्कृति को सिकार कर हमारा बन कर रहें तो वहीं पाकिस्तान को भी पहले से ये समझ में आ चुका कि अब उसे पियोके से भागना ही पड़ेगा और इसके लिए पाकिस्तान ने बगाईदा कदम भी उठाने शुरू कर दिये हैं दरसल पियोके के हालात और वहां के लोगों की दैनी इस्तिती की जानकारी समय समय पर सामने आती रहती है पाकिस्तानी सरकार ने अब पियोके की बजट में भारी कटाउती की है दरसल United Kashmir People's National Party के चेर्मेन और मानवधिकार कारिकरता सौकत अलिक कश्मीरी ने बताये कि पाकिस्तानी सरकार ने POK के विकास बजट में 2.5 अरब रुपे की कटोती की है इसके साथ ही आम बजट से 7 अरब रुपे की कटोती की गई है पाकिस्तानी सरकार ने POK के विकास के लिए बजट में 2.5 अरब रुपे और आम बजट में 7 अरब रुपे की कटोती की है पहले सरकार ने 2021 के लिए 49.9 अरब रुपे के कुल बजट पर सहमती जताई थी ताजा अपडेट से पता चला है कि बजट में भारी कटोती की गई है उन्होंने LOC पैकेज फंड भी फ्रीज कर दिया है खेर BJP सरकार के इस सांसत के बयान के बाद आप बकु भी समझ गए होंगे कि सहवाज सरीफ ने पियोके से बजट की कटोती क्यों की और पियोके पर राकेश सिना के इस बयान के बाद आपकी क्या राय है आप कमेंट करके जरूर बताएं तब तक के लिए देखते रहे भारत जाहिन!